हेलो एवरीवन, अभी आपका फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम खत्म हुआ और आपने लापरवाही स्टार्ट कर दी है। लापरवाही किस किस की? हम पढ़ना चालू करेंगे, अभी एग्जाम फॉर्म तो आ जाए, हम तब पढ़ेंगे, हमें सब्जेक्ट मिलेगा ही नहीं मिलेगा। तो देखो हम, मैं अपने आप से देखो कैसे कैसे झूठ बोलूंगा, यार एग्जाम फॉर्म तो आए नहीं, आ जाए फिर पढ़ना स्टार्ट करेंगे। पहले वीडियो देखी थी उसके अंदर क्या देंगे नहीं देंगे, फिर पढ़ना स्टार्ट करेंगे। एडमिशन ले लूंगा तब पढ़ना स्टार्ट करेंगे, अभी तो छः महीने हटाओ ना, पढ़ लेंगे। तो मैं अपने आप से ये सारी बातें करूंगा जो कि अमूमन बच्चे भी कर रहे होंगे। तो मैं सिंपली बताऊं आपको, एग्ज़ाम आपके चार महीने चार दिन के बराबर कब हो जाएंगे पता नहीं चलेगा। फर्स्ट फेज़ में जो अभी जून में एग्ज़ाम दे के आए हो, आपको भी पता है आपने क्या पेन लिया एग्ज़ाम वाले दिन, तो वो मत आने दो। एक बार आंखें बंद करके ये सोचना कि उस टाइम पे कैसे पढ़ रहे थे, उस टाइम पे रात भी नहीं देख रहे थे, दिन भी नहीं देख रहे थे, पढ़े जा रहे थे, सिलेबस ख़त्म नहीं हो रहा था, और मन मन में एक प्रॉमिस भी चल रही थी कि अगली बार ऐसी गलती नहीं करेंगे, अगली बार ऐसी गलती। एक बार उस पल को, उस मूवमेंट को रिमाइंड करना। मैं बस आपसे इतना कहना चाहता हूं कि भाई एग्ज़ाम कब होंगे उसकी डेट शीट की चिंता नहीं, फॉर्म भरे जाएंगे या नहीं भरे जाएंगे। मैं सिंपल सी बात कहता हूं, अगर आप मान लो चारों सब्जेक्ट में फेल हो जाते हो, चारों में फेल हो गए बच्चे, आप फिफ्थ में तो जाओगे ना। अब ये तो नहीं बोलोगे चार में हम फेल हो गए तो हम फिफ्थ में एडमिशन हो रहा है तो क्यों कर रहे हैं du. भाई du पीछे प्रोविजन इस टाइप का लेके आया था कि अगर ऐसा होता है तो ये करेंगे, प्रोविजन इसी टाइप का लेके आया था, तो आप तो फिफ्थ सेमेस्टर में पक्का जाओगे। सर सब्जेक्ट कौन सा मिलेंगे? मैंने बता दिया कि भाई फाइनेंशियल मैनेजमेंट या मैनेजमेंट अकाउंट जिनका जिस हिसाब से है मैंने टिक करके बताई ये सब्जेक्ट मिलेंगे, करो उस पर वर्क स्टार्ट। टाइम नहीं है मिलेगा आपको। मैं तो कल से बैच स्टार्ट करने जा रहा हूं। क्यों कर रहा हूं? पांच महीने सर पहले क्यों? मैं एक हफ्ते में भी सिलेबस खत्म कर सकता हूं, लेकिन पिछली बार वाला काम नहीं होना चाहिए। मैं नहीं चाहता कि भाई कॉर्पोरेट अकाउंट की तरह आप भागो दौड़ो फिर डेली डेली कर रहे हो। तीन दिन पढ़ेंगे ना, मजे लेके पढ़ेंगे। तीन दिन में आपके पास बहुत सारा टाइम होता है। सिर्फ हफ्ते में हमें पांच घंटे ही तो पढ़ना है। क्या आपका दिन का 45 मिनट भी अपने पढ़ाई को नहीं दे सकते? अगर आप दिन में 45 घंटे भी पढ़ाई को नहीं दे सकते तो आप मान के चलो आप बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंस रहे हो। और ये पता है कब रियलाइज होगा? जब आप ग्रेजुएट हो जाओगे और उस टाइम पे आपको नौकरी नहीं मिलेगी, जॉब नहीं मिलेगी। आप सभी बच्चों का एकमात्र एक ही सक्सेस की है, स्टडी।
बहुत सारी चीजें हैं हमारे आसपास कि हम ये करेंगे वो करेंगे ऐसे करेंगे, लेकिन स्टडी करते जाओ सब धीरे धीरे आता जाएगा, धीरे धीरे आता जाएगा। अगर आप स्टडी अभी नहीं करोगे ना, प्लानिंग के साथ फिर से आप फिफ्थ सेमेस्टर में नहीं बैठोगे तो दिमाग पागल हो जाएगा, पहले ये ये और एग्जाम टाइम पे फिर से ये ये। हम दिमाग से नहीं खेल सकते, हम नहीं जीत सकते दिमाग से। दिमाग और दिल दोनों प्रेशराइज करेगा, यार फिफ्थ सेमेस्टर का एग्जाम आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। मान लेते हैं एक हफ्ते तक कूल रहे, घूम फिर के आ गए, ये आ रहा है, आ रहा है यार, उसको भी पढ़ाई करनी है, ये भी पढ़ाई करना है। कुछ बच्चे सीए कर रहे हैं, सीए करेंगे तो वो करेंगे। तो मैं सभी स्टूडेंट से बोलना चाहूँगा, जो बच्चे चाहे सीए कर रहे हैं, सीएस कर रहे हैं, हर चीज़ को अलग अलग सेपरेट तरीके से ट्रीट करिए लाइफ के अंदर। हर किसी को उसके अकॉर्डिंग उतना ही इंपॉर्टेंस दीजिए। मानता हूँ सीए आपका करियर सेट कर रहा है, इसका ये मतलब नहीं कि आप ग्रेजुएशन छोड़ देंगे। विदाउट ग्रेजुएशन तो आप आगे फर्दर कोई काम भी नहीं कर सकते, चाहे एमबीए हो, चाहे आपका फर्दर आपका कहीं बाहर फॉरेन में भी पढ़ने जाओगे तो वहाँ भी स्कोर लगता है क्रेडिट कार्ड। तो मेरा सभी बच्चों से यही है कि मैं तो बैच स्टार्ट करने जा रहा हूँ, कल से बैच स्टार्ट है शाम को सात बजे, यूट्यूब पे भी वीडियो आएंगे और जो नोट्स है वो नोट्स बहुत जल्दी मैं बुक्स रिलीज़ करने वाला हूँ। मुझे दस से पंद्रह दिन लगेंगे बुक रिलीज़ करने में, इतने मैं नोट्स एप्लीकेशन पे प्रोवाइड करूँगा। तो बस आपको यही बताना था, डोंट वेस्ट योर टाइम. एक एक टाइम आपका इंपॉर्टेंट है और एक एक मिनट आपका इंपॉर्टेंट है, तो उसको यूटिलाइज़ करिए और पूरा यूटिलाइज़ करिए। और इस बार हम बहुत अच्छे से पेपर देंगे और du के अंदर ऐसा कितना भी टफ बनाना चाहता है du को चैलेंज कर दो कि बनाओ आप पेपर। इस बार हमारे एग्जाम में ऐसा होना चाहिए, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में दस क्वेश्चन आते हैं ना, पाँच करो, पाँच में दस में से पाँच ही करने होते हैं ना, हम छः करके आने की कैपेबिलिटी में कि मेरा मन ऐसा करे पेपर में कि पांच क्वेश्चन तो कर दिए, उसके बाद खाली होके बोर हो रहे हैं और फिर मन करा यार एक और वाला भी करके आ जाते हैं ना, क्या जा रहा है। तो अगर ऐसा जब जिस दिन हो जाए ना, उस दिन सोच लेना आपने पढ़ाई की है। और जो कर रहे हो ना, चार में से सर पांच आए, पांच में से एक छूट जाएगा, चार कर लेंगे, अरे मजाक कर रहे हो यार अपने साथ, मजाक कर रहे हो और कुछ नहीं कर रहे। लाइफ को आप अपनी तरह से कहते हैं ना कि मतलब कि कुएं में गड्ढे में धकेल रहे हो और कुछ नहीं कर रहे हैं। तो अगेन मैं कहूँगा, जिस दिन आपको ये फील हो जाए ना एग्जाम के अंदर कि आपके दस क्वेश्चन आए और दसों आते हैं और पांच करने के बाद भी टाइम बच गया, यार एक और कर सकते हैं हम पेपर चाहे तो, एक और क्वेश्चन भी अगर छः भी होते तो छः कर देते, दस होता तो दस भी कर देते, इतना आसान पेपर आया। पेपर आसान या पेपर मुश्किल कभी नहीं होता, पेपर आसान या मुश्किल आप बनाते हो उसको। सारा पढ़ रखा है तो आपके लिए आसान है और कुछ नहीं पढ़ा तो उसके लिए मुश्किल है।
सिंपल सी बात है। तो मैं आप सभी को कहूँगा स्टार्ट करिए, 20 तारीख से बैच स्टार्ट है, यानी कल से बैच स्टार्ट है, और मिलके सारी चीज़ों को सॉल्व करेंगे। तो बस आपको इतना ही बताना था इस वीडियो में बताने का purpose. Thank you so much.